मुझे अंगन बाडी की इस बिल पर बोलने का सोभा के मिला है। सभापति जी भारत में अंगरवारी योजना की शुरुआ जब उनीसों पिशेत्र में की गई थी तब यह प्रमु कार्यक्रम में से एक था लेकिन यह दिरे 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 यह पिछे चलता गया देश के परधानमंत्री जी ने 2014 के बाद इस कार्यक्रम में और गती दी और मैं समस्ता हूं कि इस योजना के अंतरगत अभी वर्तमान में चोदा लाख अंगडबारी के अंदर है और जिन में से 13,87 जार संचालित अंगडबारी के अंदर है यानि देश में अंगडबारी के अंदरों की सवेकरत 12,265 के अंदर जो है वो अब भी संचालित नहीं है अंगडबारी कार्यक्रम के नुसार इस देश के अंदर महिल अं करोना काल के अंदर देश और दुनिया में जब पहुना मचाया था तब अंगड़वारी केंदर पर इसके सीधा परभाव पोश्चन पर पड़ा था ऐसे में एक नियारास्ते निकालने की जुरूरत पड़ी जिसे अधिकांश लोग अधिकांश बच्चों का पोश्चन मिल स के एसी सुईधाएं केंदर सरकार ने परदान की राजियों ने त्यम आपदंड के नुसर करीवन 4,000 क्रोड रूपे कम रासी जारी जो 4,000 क्रोड रूपे रासी जारी किये थे उनको राजियों ने भी तक उप्योग नहीं किये मैं कह सकता हूं कि 2,018,19 में 565 क्रोड रूपे और 2,019,20 में करीवन 1,566 क्रोड रूपे कि रासी जो केंदर सकाय ने दी थी राजियों ने उप्योग नहीं किये बहुत सारे अंगणबारी तो सुचारूरूरूप से संचारित है लेकिन देश में से कही अंगणबारी केंदर है जिनकी वर्तमान में स्तती बहुत खराब है उनमें यह तो बहुन नहीं है बहुना तो किराये पे चल रहा है और केंदर सरकार इस पे विसे जहां दे रही है सबाफती जी जहाँ पर जिन अंगड़बडी केंदरों में ब्लींग नहीं है वो काफी ऐसे चेंदर हैं जो किरया के बहन में भी चल रहे हैं स्कूल में भी चल रहे हैं जहाँ पर प्राटलिमिक सिक्षा है और हॉम विजिट करना कार्या करता को और साहिका का पर मुखाम है मैं आपके मादे में से सरकार से आगरे करूंगा कि कार्या करता और साहिका को इस पर मान दे दिया जाता है मेरे से पहले कही मानने यह सांस दोने यह बात को रखा होगा कि 8,000 कार्यकरता को मांदिया और साहिका को 8,800 रुपे इस मांदिया को वेतन में चेंज किया जाए और इस मांदिया को बढ़ाए भी जाए यानि 8,000 रुपे और 4,800 रुपे साहिका यानि बच्चों को घर से लाना और घर पे छोड़ना और कार्यकर्टा का गवाम विजिट करना तो यह जो मांदिय बहुत कर में मांदिय को बढ़ाना चाहिए और एक मांदिय नहीं इसको वेतन के रूम में इसको देना चाहिए मेरे अगर मैं एक लोकसवा चेतर की बात करूं तो करीबें 1974 अंगरबार इकेंदर है जिसमें 790 वहन जो अंगरबार इकेंदर वहन में चल रहे हैं बाकी सब स्कूलों में चल रहे हैं वहाँ पे सोचाले होना, वहाँ पे बिजली है नहीं है, वहाँ पे जेजेम से जो पीने के पानी का, वहाँ पे पाइपलाइन पीने के पानी बच्चों के लिए साफ सुतरा पानी है यह नहीं है, यह सब देखने की बात है, आंगडबारी के अंदर अच्छे से सिंचारी तो इसके लिए सरकार वस्ता कर रही है मैं इसमें ज़्यादे कुछ नहीं कहता मैं इतना निवेदिन करना चाहूंगा सभापती जी कि अंगडबारी की जो कार्यकरतर साहिका है उसके बहुत बड़ा रोल होता है गाहों के अंतिम छोर पे बैठे वी वेक्ति जहां पे रेगिस्त की अबाधी पे एंगापदी की ऑबाधी है जोसे कम अबाधी वाले चेतरों में इसकेश्ता के इक करता है साहे। देकर उस चेत्र के विकास की योगदान में अंग्रबारी के तर एक बहुत बड़ा योगदान कर सकती है उनको बढ़ावा देना चाहिए मैं आप सब के मादें से मैं सरकार का मैंसे बात का धन्यवाद देना चाहूंगा कि यो बिल में इतना वो सेयो कर रहे हैं माननमंत्री जवाब में ये बात कहेंगे बहुत बहुत दिन्यवाद स्रीदानिश अली जी